बिस्मिल्यारमान रहीम असलाम अलेकुम डियर स्टुडेंट्स होप यू आर फाइंग मेरा नाव रायनूर है और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पे वेलकम करता हूँ आज के लेक्चर का जो कॉंटेंट है वो है बी कॉंप पार्ट वान पंजाब नर्शी चैप्टर फिफ्टीन सिक्वोंस एंड सीरीज और यह जो पेपर है बिजनस स्टेटिस्टिक्स एंड मैतमेटिक्स का है जिसको हम बी एमेस भी कहते हैं तो इसकी एक्सरसाइज स्टेटिस्टिक्स एंड मैतमेटिक्स उसमें से क्वेश्टन लिए गए हैं और यह बुक आपको पता है कि ADP, BCOM IT, BCOM ONERS और BS Commerce के लिए जो है वो पंजाब निवर्शी में पढ़ाई जाती है या पंजाब निवर्शी के स्टूडेंट्स को रिकमेंड की जाती है ज्यादा से ज्यादा तो 15.1 जो exercise है इसमें page है यह लगभग आपकी बुक का 565 है 565 बिलकुल तो 15.1 में basically हम arithmetic sequence को discuss करते हैं और arithmetic sequence की nth term उसकी जो है उसके बाद some of arithmetic series को discuss करते हैं तो पहले मैं आपको थोड़ा समरी इसका जो concepts हैं वो बताता हूँ formulas बताता हूँ और फिर हम exercise जो है वो start करेंगे तो सबसे पहले मैं बताता हूँ कि sequence क्या होती है sequence sequence basically एक ऐसा numbers है जिसके में pattern same हो जिस तरह से मैं लिख देता हूँ 1, 3, 9, 27, 81 and so on तो इसमें देखें तो difference तो same नहीं आ रहा लेकिन एक pattern एक तरतीब आपको समझ में आ रही है कि हर next number जो है मैं 3 से जब multiply का रहा हूँ तो वो बन रहा है अगर इसी sequence में difference same आ जाए जिस तरह से 2, 4, 6, 8, 10 and so on है इसी तरह 5, 10, 15, 20, 25 and so on तो इसी sequence में अगर difference same आ जाए तो वो भी sequence होती है लेकिन उसका एक special नाम है arithmetic sequence, arithmetic sequence को arithmetic progression भी कहते हैं लेकिन आपकी book में ज़्यादा arithmetic sequence ही इसको बोला गया है तो आप अपने यह याद रखना है कि sequence और arithmetic sequence में फरक है sequence में pattern होता है उसमें कोई ना कोई एक तरतीब होती है ज़रूरी नहीं है को उसका difference same हो लेकिन arithmetic sequence में हमेशा जो है वो difference same होता है तो इसमें जो d होता है common differences को बोलते हमेशा second term minus first term कर दें या third term में से second term minus कर दें तो common difference same होता है और यहाँ पर जो common difference है वो हमेशा दो consecutive terms का difference होगा हमेशा अगली term में से आप पिछली term जो है वो minus करेंगे अब इसकी जो nth term का formula होता है a n is equal to a 1 plus n minus 1 into d यहाँ पर जो a n है इसको nth term कहते हैं या इसको last term भी कह लेते हैं ठीक है और a 1 जो है यह first term है उस sequence की first term होगी और n जो है यह number of terms है number of terms और d जो है वो है common difference common difference ठीक है बेटा तो a n को हम last term भी कहते हैं एंथ term भी कहते हैं ओके अच्छा अब है कि arithmetic sequence की terms को अगर हम add करके लिख दें sum की form में लिखने जैसे 5 plus 10 plus 15 plus 20 and so on है तो यह बन जाती है arithmetic series ठीक है arithmetic series अब arithmetic series को sum करने का जो formula है वो होता है sn is equal to n by 2 2 a1 plus n minus 1 into d यहां पर जो a1 है वो first term है and number of terms है d common difference है इसी इसी को एक तरह से और भी हम लिख सकते हैं कि 2 a1 को मैं a1 plus a1 plus n minus 1 into d लिख दूँ तो sn is equal to n by 2 तो a1 plus अब a1 plus n minus 1 into d जो है इसको मैं a n भी लिख सकता हूं यानि कि nth term तो यह वाला formula भी हम use कर सकते हैं और यह वाला formula भी हम use कर सकते हैं ओके तो यह है arithmetic sequence की summary उसका concepts है तो अब चलते हैं हम exercise start करते हैं तो इंशाला यह lecture जो है वो थोड़ा सा lengthy होगा तो आपने खाने पीने की चीजें कुछ साथ में रख लेनी हैं जिस तरह से यह जो है वो मिठाई आप मैंने अपने लिए रखी है तो आप भी खाने पीने की कुछ चीजें साथ रख सकते हैं तो आएं जी 15.1 जो है वो start करते हैं क्वेस्टन सारे लिखे हुए हैं और one by one हम discuss करते जाते हैं अब देखें question one है के write the five terms of an ap ओके तो इसमें हमारे पास a5 है और d जो है वो 4 है अच्छा एक बात मैं पताना जो है वो भूल गया वो देखिएगा के जिस तरह से nth term है a n is equal to a1 plus n minus 1 into d तो अगर मैं first term निकालों तो first term तो a1 ही होगी और अगर मैं second term निकालों तो n की जगा पे 2 लिखा तो 2 minus 1 into d तो a2 जो है वो आजाएगा a1 plus d इसी तरह मैं n की जगा पे 3 पुट करूँगा तो a3 is equal to a1 3 minus 1 2d मिसाल के दोर पर मैं 5 पुट कर रहा हूँ तो a1 plus 5 minus 1 4d तो जो term हम निकालते हैं उससे d के साथ multiple जो है उससे एक काम होता है जैसे मैं 10th term निकालूँ तो a10 is equal to a1 plus 9d आएगा इसी तरह a20 निकालूँ term तो a20 is equal to a1 plus 19d आएगा ओके बटा तो इस तरह से आपने ये भी याल रखना है अच्छा जी अब हमने 5 terms निकालनी है और ap में 5 terms हमने निकालनी है a और d हमारे पास है अच्छा first term जो है उसको हम a1 से भी denote कर लेते हैं सिंपल a से भी denote कर लेते हैं तो यहां पर आप देखें तो a जो है वो 5 है a1 कहलें चाहिए a2 जो है वो किसके equal होगा a1 प्लस d a3 किसके equal होगा a1 प्लस 2d अभी मैंने आपको इसकी जो concept है बताया है a4 जो है वो equal होगा a1 प्लस 3d और a5 किसके equal होगा a1 प्लस 4d तो यह 5 terms हमने निकालनी है a2 अब दोनो values put करते जाएं 5 प्लस 4 9 5 प्लस 2 इंटू 4 4 2s are 8 प्लस 5 13 इसी तरह 5 प्लस 3 इंटू 4 तो यह आजाएगा 5 प्लस 12 और 17 5 प्लस 4 इंटू 4 तो 5 प्लस 16 is equal to 21 तो यह question 2 का first part जो है वो हमारा complete होता है अब चलते हैं next question पे तो इसमें भी हमने first terms निकालनी है first five terms तो a1 is equal to x है a2 किसके equal होगा a1 प्लस d a3 किसके equal होगा a1 प्लस 2d इसी तरह a4 equal होगा a1 प्लस 3d और a5 किसके equal होगा a1 प्लस 4d इसमें values put करते हैं बेटा x की जगा पे a1 की जगा पे x लिखा और d की जगा पे 3x प्लस 2 लिखा तो यह आजएगा 4x प्लस 2 a1 की जगा पे x लिखा 2 into 3x प्लस 2 तो x प्लस 6x प्लस 4 तो यह आजएगा 7x प्लस 4 इसी तरह a1 की जगा पे x लिखा और 3 into 3x प्लस 2 तो यह आजएगा x प्लस 9x प्लस 6 तो यह बन जाएगा 9X प्लस X जो है या जाएगा 10X और प्लस 6 अब A5 के लिए X प्लस 4 इंटू 3X प्लस 2 सिंप्लिफाई कर दें 43012X 42008 तो या जाएगा 13X और प्लस 8 ओके बेटा अब यह सेकेंड पार्ट हमेंगा कंप्लीट हो गया अब यहां पर A और D जो है यह मिक्स फ्रेक्शन में दिया हुआ है कोई इशू नहीं है इसमें पहले 72014 प्लस 115 बाइटू और 2122 प्लस 13 बाइटू अब A1 तो 15 बाइटू है A2 किसके इकवल होगा A1 प्लस D A3 A1 प्लस 2D और A4 इस इकवल टू A1 प्लस 3D और इसी तरह A5 इस इकवल टू A1 प्लस 4 अब यह तो इसमें वैल्यू पुट कर दें 15 बाइटू प्लस 3 बाइटू तो LC हम लें 18 बाइटू 9 आ जाएगा 15 बाइटू प्लस 2 इंटू 3 बाइटू 15 प्लस 6 21 बाइटू आ जाएगा इसी तरह 15 बाइटू प्लस 3 इंटू 3 बाइटू 15 प्लस 9 कितना होगा 24 बाइटू 12 आ जाएगा इसी तरह 15 by 2 calculation आप खुद भी कर सकते हैं तो 15 plus 12 करें तो 27 by 2 तो इस तरह से ये 3rd part जो है ये भी complete होता जी तो आप चलते हैं next question पे तो next question है question number 3 इसमें उन्होंने बोला है कि the 7th term of 2, 7, 12 and so on तो यहाँ पर आप देखें बेटा first term क्या है 2 है common difference निकालें second term में से first term minus करो 5 आ गया अब 7th term find करनी है तो n की value जो है वो 7 है तो मैंने लिखा a n is equal to a 1 plus n minus 1 into d तो n की जगा पे 7 a 1 की जगा पे 2 7 minus 1 और d की जगा पे लिख दिया 5 तो यह बेटा बन गया 6 5,030 तो इसका answer आ गया 32 next question पर चलते हैं इसमें देखें तो a 1 की value 9 है common difference जो है वो 5 minus 9 minus 4 है और यहाँ पर n की value 8 है यानि के 8th term आपने find करनी है तो इसको आप a 8 is equal to a 1 plus 70 direct भी लिख सकते हैं बाकी formula लिख लें तो यह भी बेटर है a n is equal to a 1 plus n minus 1 into d n की जगा पे 8 लिखा n की जगा पे हमने 8 लिखा बेटा और a 1 की जगा पे 9 plus 8 minus 1 और d की जगा पे लिख दिया minus 4 9 plus 7 into minus 4 या जगा 9 minus 28 तो 9 minus 28 जगा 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 minus 19 और 8 टर्म जगा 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 है तो इसका c पार्ट है 5th टर्म फाइंड करनी है तो इसमें देखें तो a 1 की वैल्यू 21 और common difference जो है वो 28 minus 21 किया तो 7 और यहां पर n की वैल्यू जो है वो 5 है n की वैल्यू 5 है तो फार्मूला लगा दें वैटा a n is equal to a 1 plus n minus 1 into d n की जगा पे लिख दिया 5 a 1 21 लिख दिया प्लस 5 minus 1 और d की जगा पे 7 लिख दिया तो यह आजएगा 21 plus 4 7s are 28 21 और 28 क्वैर्ड करो तो 49 आजएगा तो यहां जग हमारा जो question 3 है वो complete होता है अब चलते हैं question 4 की तरव question 4 देखें तो write down the 5th and 8th term of an a p यानि के a 5 find करना है और a 8 find करना है whose 10th term is 43 10th term जो है वो है 43 and common difference जो है वो है 4 ठीक है बेटा 5th term find करनी है और 8th term find करनी है 10th term हमें दी हुई है और common difference भी दिया हुए है अब देखें a 8 को मैं क्या लिख सकता हूँ a 1 plus 9d लिख सकता हूँ बिल्कुल लिखा जा सकता है तो d की जगह पे लिख दिया मैंने 4 और 4 9s are 36 4 9s are 36 is equal to 43 36 उदर जाके minus हो जाएगा तो a 1 की value जो है वो 7 आ जाएगे 43 minus 36 जो है वो 7 आ जाएगे अब d भी है हमारे पास बिटा और अब हमने find क्या करना है a 5 find करना है तो a 5 जो है वो equal होगा a 1 plus 4d a 1 की जगह पे 7 लिखो 4 और d की जगह पे 4 4 4s are 16 plus 7 23 आ जाएगा a 8 जो है वो equal होगा a 1 plus 7d a 1 की जगह पे 7 लिखा plus 7d की जगह पे 4 तो 7 plus 28 जो है यह आ जाएगा 35 तो इस तरह से यह हमारा question 4 जो है वो complete होता है ओके देख लें आप अब चलते हैं next question पे question number 5 question number है जी 5 which term of the sequence is 320 यानि कि which term या how many terms आप पूछते हैं तो इसका मतलब है कि n find करना आपने यहाँ पर n हमने find करना है a1 की जो value है वो 5 है common difference जो है वो 8 minus 5 3 है अब यह जो 320 है यह इसकी last term है तो मैं उसको nth term भी कह सकता हूँ और वो 320 है अब formula में value put करें और n की value find कर लें तो formula हमने पढ़ा है nth term का arithmetic sequence का a n is equal to a1 plus n minus 1 into d तो a n की जगा पे लिख दिया 320 और a1 की जगा पे 5 n हमने find करना है और d की जगा पे लिख दिया 3 इसको बेटा solve कर लें 320 is equal to 5 plus 3 n minus 3 320 is equal to 3 n plus 2 5 minus 3 2 इसी तरह 320 minus 2 is equal to 3 n तो मैं इसको लिख सकता हूँ 3 n is equal to 3 18 320 minus 2 3 18 n find करना है तो 3 उदर जाके divide हुआ तो n की value 3 1s are 3 3 6s are 18 तो यहां पर which term of the sequence है तो यह जो 320 term है basically 106 term है यानिके 106 number पे यह term है तो number of terms यह हमने find करना था तो यह question हमारा complete हो गया अब चलते हैं question number 6 पे तो देखें इदा 10th term of an AP is 20 10th term जो है A20 वो है 20 and 20th term A20 जो है वो है 40 और उसके बाद उन्होंने कहा है कि आप 7th term जो है वो find करें देखें A10 को मैं क्या लिख सकता हूँ A plus 90 लिख सकता हूँ और A20 को मैं A plus 19 D लिख सकता हूँ अच्छा है मैं A1 लिखना हूँ या A लिखना हूँ बात है की है इसमें आपने परेशान नहीं हो ना अब इन दोनों को solve करके हम A और D find करते हैं मैं इसको equation 1 कह देता हूँ इसको equation 2 कह देता हूँ तो दोनों को अब हम separate करते हैं तो A plus 19 D is equal to 40 लिखा और फिर A plus 9 D is equal to 20 लिखा इसको बिटा हमने separate करना है तो sign change कर दिये A से cancel हो गया 19 D में से 9 D minus करेंगे तो 10 D आ जाएगा और 40 में से 20 minus किया तो 20 आ गया तो D की value 20 by 10 यानिके 2 आ गया तो D की value आ गई 2 अब D की value जो है वो equation 1 में put कर दें तो हमें A मिल जाएगा A plus 9 into 2 is equal to 20 लिख भी सकते हैं कि put value of D in equation 1 तो A plus 18 is equal to 20 तो यहां से A जो है वो 20 minus 18 हमें मिल जाएगा 2 मिल जाएगा ओके बेटा अच्छा जी अब जो है A भी आ गया हमारे पास और D भी आ गया अब हमने 7 टर्म find करनी है तो direct भी मैं A 7 is equal to A plus 6 D लिख सकता हूँ A की जगा पे 2 लिख लिया और plus 6 और D की जगा पे भी मैंने उसके जो value है 2 लिख ली तो 2 plus 12 14 यानि के 7 टर्म जो है वो आ रही है 14 बेटा तो इस तरह से ये question जो है वो हमारा complete हो जाता है जी अब चलते हैं next question पे तो question number है हमारे पास 7 question number 7 तो थोड़ा एक पांच सेकंड के लिए ठोड़ी ब्रेक कर लेते हैं ओके लेंजी question number 7 देखें तो the 54th and 4th terms of an APR minus 61 and 64 respectively show that the common difference is minus 2.5 and 23rd term is 16.5 ओके अब find हमने करना है कि common difference minus 2.5 है और 23rd term 16.5 है ये हमने prove करना है तो solution देखें सबसे पहले लिखें जी 54th term जो है वो है minus 61 और जो fourth term है वो है 64 ओके इन दोनों को आपस में solve करके a और d निकाल लें आप ठीक है ए 54 को मैं लिख सकता हूँ a plus 53d is equal to minus 61 as it is और a 4 को मैं लिख सकता हूँ a plus 3d is equal to 64 इसको equation 1 कह लेते हैं और इसको equation 2 कह लेते हैं अब हम इन दोनों को करते हैं subtract तो यह आजाएगा a plus 53d is equal to minus 61 और यह आजाएगा a plus 3d is equal to 64 इनको बेटा पहले हम subtract करते हैं subtract किया a से cancel हो जाएगा 53d में से 3d minus करें तो आजाएगा 50d और minus 61 और minus 64 को हम add कर लेते हैं तो मेरा ख्याल है कि 125 minus 125 आजाएगा और d is equal to minus 125 over 50 आजाएगा और d की value जो है वो हमें मिल जाएगी 5 by 2 यानि कि minus 2.5 अब हमने find करना है a अब हमने a जो है वो find करना है ओके देखे तो a के लिए जो d की value है वो हम equation 1 में put कर लेते हैं या मैं इसको लिख लेता हूं चले put value of d in equation 1 तो यह आजाएगा a plus 53 और d की जगा पे लिखा minus 5 by 2 is equal to minus 61 तो इसको solve करें आप 53 को 5 से multiply किया divide by 2 किया और यह आजाएगा minus 132.5 is equal to minus 61 यह उदर जाके plus हो जाएगा plus 132.5 तो पेटा यहां से a की value मिलेगी a की value हमें मिल गई है 71.5 a भी मिल गया हमें d भी मिल गया ओके बेटा समझा रही है आपको अब हमने find क्या करना है find तो हमने common difference करना था और common difference तो minus 5 by 2 जो है वो minus 2.5 find हो गया तो उसके बाद हमने 23rd term बतानी है कि 23rd term जो है वो 16.5 आती है या नहीं आती है तो हम check कर लेते हैं देखें a 23 तो यहां पर थोड़ा page कम है तो आपने जब paper में question करना तो इसी तरह एक ततीब से चलते जाना तो a 23 जो है इसको मैं a plus 22 d लिख सकता हूं a की value है 71.5 plus 22 और d की value है minus 2.5 इसको solve कर लेते हैं 71.5 minus 22 को multiply किया 2.5 के साथ तो या जाएगा 55 तो a 23 की जो value है 71.5 minus 55 किया तो या जाएगा 16.5 ठीक है बेटा यही हमने find करना था कि उसकी जो 23rd term है क्या 16.5 आती है क्या common difference minus 2.5 आता है तो इस तरह से यह हमारा जो question है वेटा वो complete होता है जी अब चलते हैं next question पे question number है हमारे पास यह मैंने page छोड़ा भी हुआ था मुझे याद नहीं रहा वो मैं यहाँ पे remaining करना चाहिए था लेकिन चलें फैर अब time गुजर गया थी अब देखें question number 8 question number 8 की जो statement है वो आपके सामने लिखी हुई है the rate of the monthly salary of a person is increased annually in AP it is known that he was drawing 4000 a month during the 11th year यानि के 11th year में जब उसने salary month की जो 11th year में salary उसने draw की वो थी 4000 तो मैं इसको लिख सकता हूँ a 11 is equal to 4000 of his service and 7600 during the 29th year 7600 जो है उसने 29th year में draw की तो इस तरह से मैं इसको a 29 is equal to 7600 लिख सकता हूँ okay solution फिर है find his starting salary अब starting salary जो है है अब हम उसको क्या कहेंगे starting salary तो simple a1 होगा यानि कि first term होगी न स्टार्टिंग salary हमने a find करना है फिर उसके बाद वो कहते हैं and rate of annual increment rate हमने find करना है rate of annual increment ठीक है इसका मतलब है कि हमने d find करना है हमने d find करना है what should be his salary at the time of retirement just on the completion of 36 years of service यानि के 36 years में वो जो salary लेगा उसके बाद उसकी वहाँ पर monthly salary क्या होगी question यह है ओके तो यहां पर अब हम यह करते हैं हमारे पास जो question number 8 है कि a 11 जो है वो 4000 आ गया a 29 7600 आ गया अब सबसे पहले तो इन दोनों को हम इस पर फारूने लगा के न a और d find कर लेते हैं ओके फिर उसके बाद हम चलते हैं next कि 36 year में उसको कितना जो है वो last बात करते हैं अब देखे सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो a 11 है a 11 is equal to 4000 इसको मैं a plus 10 d is equal to 4000 भी कह सकता हूं इसको equation 1 कह दिया a 29 is equal to 7600 जो दिया हूँ है इसको मैं a plus 28 d is equal to 7600 भी कह सकता हूं अब इसको इन दोनों को आपस में solve करें और a और d find करें तो सबसे पहले हम इसको सब्ट्रैट करते हैं तो a plus 28 d is equal to 7600 और a plus 10 d is equal to 4000 सब्ट्रैट करेंगे तो sign जो है वो change करेंगे हम तो यह sign change किया यह भी sign change किया यह भी sign change किया तो a से cancel हो जाएगा 28 d में से 10 d minus करेंगे तो 18 d और 76 hundred में से 4000 minus करें तो मेरा खाल है 36 hundred आ जाएगा minus 4000 किया तो 36 hundred आ गया 18 जो है वो दर जाके divide होगा तो 36 hundred divide by 18 किया तो यह आ जाएगा 200 अब इटर d की जो value है वो हम equation 1 में put कर लेते हैं equation 1 में मैंने d की value put की a plus 10 into d और is equal to 4000 यह बन जाएगा a plus 2000 is equal to 4000 2000 उदर जाके minus हुआ तो a की value जो है वो 2000 आगे अब देखें starting salary 2000 है फिर rate of annual increment यहां पर 200 है पहले तो हम यह लिखते हैं है सही है यहां पर लिखते है स्टार्टिंग सेलरी कि स्टार्टिंग सेलरी जो है वो 2000 रुपीज है यह कोई काफी पुराना question है कि तब 2000 सेलरी थी और annual increment जो है annual increment वो 200 रुपीज है यह दो चीजें को उसने पहले हमसे पूछीं starting salary का और rate of annual increment यह हमने find कर लिया इसके बाद देखें तो what should be his salary at the time of retirement just on the completion of 36 years of service 36 years of service में उसने total उसने कितनी salary ली 36 years में तो यहां पर आप हम लिखेंगे salary in 36 years of service मैं लिखूंगा salary salary in 36th year of his service ठीक है यह अब हमने find करना है यानि कि A36 हमने find करना है और A36 किसके को लोगा A plus 35 D अब A की value हमारे पास कितनी है 2000 है 35 D की value जो है वो 200 है इसको solve कर लें 2000 plus 35 into करते हैं 200 साथ साथ रहेगा बड़ा तरतीब से हम चल रहे हैं तो इसमें आपने बिलकुल परेशान नहीं होना एक एक step जो है वो आपके साथ मैं share कर रहा हूं तो 36 years जब होगा तो उसको जो salary मिलेगी वो 9,000 मिलेगी बेटा तो यही answer है okay question 8 जो है वो हमारा यहां पर complete होता है अब चलते है question 9 पर तो question 9 है वो यहां पर लिखा हुआ है यह अब mobile company in its third year of existence produce 6000 sets यानि कि third year जो उन्हों ने mobile company ने जो sets बनाए वो है 6000 तो मैं कर सकता हूं कि a3 is equal to 6000 and 9000 sets in fifth year तो मैं लिख सकता हूं a5 is equal to 9000 what is the production of the company in the first year production of company in first year का मतलब है कि a1 first year अपने find करनी है a1 find करनी है तो first term तो मैं लिखता हूं production of company लिखाई जो है ना बस गुजारा है मेरा तो बस कबूल करिएगा यह अच्छे से इंदा first year यानि के a जो है वो हमने find करना है तो इन दोनों को अपस में solve करें और a और d की value find कर लेते हैं ठीक है जी तो a3 हमारे पास है 6000 और a5 जो है वो है 9000 a3 को मैं लिख सकता हूं a plus 2d is equal to 6000 और a5 को बेटा मैं लिख सकता हूं a plus 4d is equal to 9000 अब इन दोनों को वेटा हमने solve करना है और a और d की value find करनी है बलकि अभी सिर्फ हमने a find करना है d की जरूवत ही नहीं है तो लेकिन d से हमें a मिलेगा पहले मैं इसको minus करता हूं a plus 4d is equal to 9000 a plus 2d is equal to 6000 अब इसको वेटा हम subscribe करते हैं subscribe किया तो a से a जो है वो cancel हो जाएगा और 4d minus 2d करें तो 2d आ जाएगा 9000 में से 6000 minus किया तो 3000 आ जाएगा तो d की value जो है वो आगे 1500 अब d की value equation 1 में या 2 में put करेंगे तो फिर हमें a मिल जाएगा जो के first उसकी first year की production है तो d की value जो है वो equation 1 में put करें put value of d in equation 1 तो यह आ जाएगा a plus 2 into 1500 is equal to 6000 1500 into 2 जो है वो 3000 is equal to 6000 तो a की value जो है वो आ जाएगी 3000 तो 3000 सेट्स जो है वो बनेंगे production in the first year ओके यहां पर आप लिख सकते हैं हाँ यहां पर मैं इसका जो answer है वो यहां पर दुबारा लिख देता हूं कि production of company company in the first year जो उसने पूछा है उसको last में एक दफा दुबारा जो है वो लिख दिया करें in the first year is equal to a क्योंकि यह number of sets हैं तो इसके साथ आपने रुपीज वगएरा नहीं लिखनें okay यहां तक बेटा यह question जो है वो हमारा complete होता है okay समझा रही आपको आप चलते हैं next question पे question number है 10 इसमें उसने बोला है के find the sum of ठीक है थोड़ा सा rest कर लेती है है एक दो मिनिट तो सास्त कुछ खाप भी लिया करें आप लोग भी सही है अच्छा होता है lady question number 10 find the sum of 10 terms of अपनी sum का फार्मुला दगाना है और sum का फार्मुला मैंने स्टार्ट में आपको बता दिया था के sn is equal to n by 2 2a1 plus n minus 1 into d होता है 2a1 लिख लें या 2a लिख लें एक ही बात है अब यहां पर आप देखें तो यह जो है a1 जो है वो 5 है और common difference जो है वो 8-5 3 है और n जो है 10 है 10 terms को हमने sum करना है तो इता फार्मुला लगाएंगे sn is equal to n by 2 2a1 plus n minus 1 into d तो n की जगा पे लिखा 10 10 by 2 a1 की जगा पे 5 10 minus 1 और d की जगा पे लिखा 3 यह जगा 5 10 9 3s are 27 27 plus 10 किया 37 37 को multiply कर दें 5 के साथ multiply पे 5 किया तो 185 है यानि कि इसकी 10 terms का जो sum है वो बेटा 185 है ओके साथ साथ मैं answer जो है ना वो भी match कर रहा हूं ताके कोई गलती ना हो इसके बाद इसकी 18 terms का sum करना है तो यहां पर आप फार्मुला लगाएं a1 देखें क्या है 57 है common difference 49 में से 57 minus करें तो यह आ जाएगा minus 8 और number of term जो है वो 8 है यानि के 18 है तो यह चेक कर लें 49 minus 57 minus 8 अब फार्मुला लगाएं sn is equal to beta n by 2 2a1 plus n minus 1 into d n की जगा पर 18 लिखा 18 by 2 a1 की जगा पर 57 plus 18 minus 1 और d की जगा पर minus 8 यह बाहर आ जाएगा 9 डिवाइड होने के बाद और 57 को multiply by 2 कर लेते हैं तो यह बन जाएगा बटा डबल 1 4 minus 18 minus 1 17 और 17 को अब आप multiply करो 8 के साथ तो यह आजाएगा 136 अब डबल 1 4 minus किया 136 minus 22 और minus 22 को multiply करें 9 के साथ तो यह आजाएगा minus 198 और इस तरह से यह question हमारा complete होता है ओके बटा समझ आ रही है आप लोगों को समझ आ रही है जागते रहना है साथ साथ ओके काम बिलकुल आसान है कोई इसमें मुश्किल बात नहीं है अब देखें इसका third part इसमें n जो है वो कोई number नहीं दिया हुआ अब यहां पर देखें तो a1 जो है वो four है डी जो है वो seven minus four three है और n जो है बेटा वो n के equal है तो मैंने लिखा s n is equal to n by two formula लगा दिया 2a1 plus n minus one into d s n is equal to n by two a1 की जगा पे four लिखा n minus one और d की जगा पे मैंने लिखा जी three यहां जाएगा n by two eight plus three n minus three यहां जाएगा n by two और three n plus five तो यह इसका answer है n by two into three n plus five okay थर्ड पार्ट जो है वो complete हो गया अब चलते हैं next question पे इसका fourth part देखे फोर्थ पार्ट में हमारे पास number of terms नहीं है और 101 प्लस 99 प्लस 97 प्लस 60 प्लस 47 यहां पर देखें तो a1 जो है वो 101 है common difference जो है वो 99 minus 101 करें तो minus two है अब यह जो terms इसी तरह चलते जाएं तो यह जो last term है 47 यह होगा an यह होगी an 47 यानि कि last term अब last term यूज करते हुए पहले हमने find करना है कि number of terms कितनी है तो an is equal to a1 प्लस n-1 into d फार्मूला में पता है an की जगा पे लिका 47 a1 की जगा पे 101 n-1 और d की जगा पे minus two लिख दिया अब 101 जो है वो इधर लाके minus कर लेते हैं minus two को अंदर multiply किया तो minus two and plus two बन गया अब 47 minus करें minus 101 तो यह बन जाएगा minus 54 minus two and plus two minus two and को इधर ले आए प्लस हो जाएगा और 54 उदर जाके प्लस हो जाएगा और n is equal to 56 by 2 तो यह बन जाएगा 28 यानि कि यहां से हमें यह पता चला कि जो number of terms हैं वो है 28 ओके अब क्या करना है अब हमने इसको करना है इस sum करना है तो चलेंग यहीं पर हमें करना पड़ेगा तो s n is equal to n by 2 फार्मूला लगा रहे हैं 2 a1 plus n minus 1 into d n की जगा पर लिख दिया 28 a1 101 plus 28 minus 1 और d की जगा पर लिख देंगे minus 2 बाहर 14 आ जाएगा और 101 को 2 से multiply किया 202 और 27 को minus 2 से multiply करेंगे तो आ जाएगा 54 ठीक है बेटा 202 में से calculation है बाद बच्चे समय रहे हैं कि यह सर करवाने की क्या जरूवत है लेकिन कोई बाद ने इसको complete कर लेते हैं कोई भी कामा दूरा ने छोड़ते हैं उसको complete करना चाहिए तो 148 multiply 14 किया तो यह आ जाएगा 2072 2072 जो है यह sum of 28 terms का साम आजा है ठीक है बेटा इस तरह से यह हमारा जो question है यह complete हो गया अब चलते हैं next question पे और question number है 11 question 11 में determine the sum of the first 35 terms of an AP if A2 second term दी है 7th term दी हुई है तो अपने sum of the first 35 terms find करना है कर लेते हैं A2 को देखें तो मैं A plus D लिख सकता हूँ इसको equation 1 कह देता हूँ A7 को मैं A plus 6D is equal to 22 लिख लेता हूँ और इसको मैं equation 2 कह देता हूँ पहले तो हम A और D find करते हैं और N हमारे पास है 35 तो इन दोनों को मैंनस करें A plus 6D is equal to 22 और A plus D is equal to 2 इसको बैटा सब्टेट करें ठीक है जी तो A से cancel हो जाएगा 6D minus D की 5D आ गया और 22 minus 2 करें तो 20 आ जाएगा तो D is equal to 20 by 5 और 4 तो D की value आ गई 4 अब D की value जो है वो equation 1 में put करते हैं तो यह बनेगी A plus 4 is equal to 2 2 minus 4 तो A की जो value है वो आ जाएगी minus 2 फर्स्ट टर्म हमारे पास minus 2 हुआ गया common difference जो है वो 4 है N की value जो है वो 35 है अब हमने sum करना है find 35 terms फार्मूला लगा दे S N is equal to N by 2 2 A plus N minus 1 into D N की जगा पे लिखा 35 35 by 2 A की जगा पे minus 2 35 minus और D की जगा पे लिख दिया 4 यह विटा बन किया 35 by 2 2 into minus 2 minus 4 plus 34 को 4 से multiply कर दें 34 multiply by 4 या जाएगा 136 136 में से 4 minus किया 132 multiply by 35 करें divide by 2 कर दें तो इसका जो final answer है वो 2310 आ रहा है और यही answer हमारा है ठीक है तो 2310 बिल्कुल ठीक answer है अब चलते हैं next question पे question number 12 साथ साथ रगेगा इंशाला पूरी exercise हम complete करते हैं question number 12 में देखें बेटा the sum of n terms of the series is 116 यानि के हमें इस series का जो sum दिया है न वो 116 दिया हुए तो find the number of terms and the last term number of terms mean हमने n find करना है और last term mean हमने a n find करना है तो sn हमें दिया हुए है 116 a1 जो है यहां पर 25 है common difference जो है 22 minus 25 तो common difference यहां पर minus 3 है तो सबसे पहले हम sn का formula लगा के n find कर लेते हैं तो 2 a1 plus n minus 1 into d sn की जगा पर लिखा 116 n by 2 और a1 की जगा पर लिखा मैंने 25 plus n minus 1 और d की जगा पर मैंने लिख दिया minus 3 ओके बिटा यह आ जाएगा 2 इदर आके multiply कर लें 116 को 2 से multiply किया तो यह बंद जाएगा 232 is equal to n 25 को 2 से multiply किया 50 minus 3 को अंदर multiply करें तो minus 3 n और minus minus plus आ जाएगा plus 3 अब इसको मजीद हम simplify करते जाते हैं तो यह बंद जाएगा 53 minus 3 n 50 plus 3 किया तो 53 आ गया अब n को अंदर multiply करें तो यह आ जाएगा 53 n minus 3 n square अब इन दोनों को उठा के हम left side पे ले आते हैं और यह plus हो जाएगा minus 53 n और plus 232 is equal to 0 तो 3 पे जो है यह divide नहीं हो रहे 3 पे यह divide नहीं हो रहे और इसके factor बनाने जो है वो थोड़े से मुश्किल है तो हम इस पर जो है वो by उसको quadratic formula जो है वो लगा लेते हैं तो यह बनेगा बेटा a की value 3 b की value minus 53 और c की value 232 तो n is equal to minus b value put की b का square और minus 4 into a into c इस सारे को अब हमने solve करना है वो 2 into 3 तो यह आजएगा बेटा 53 plus minus 53 का जो square है यह आजएगा 2809 minus 12 into 232 तो यह आजएगा 2784 square root over 6 ओके अब इसमें से minus करें वेटा 2809 minus 2784 किया तो 25 25 का जो square root है वो आजएगा 5 तो अब हम अगले page पे चलते हैं तो यहाँ पे तो page extra नहीं है कोई बात नहीं देखें मैं इसको इस तरह से complete करता हूँ तो यह आजएगा n is equal to 53 plus minus 25 का square root over 6 तो यह बनजएगा 53 plus minus 5 over 6 इसको बेटा एक दफ़ा हम plus करेंगे और एक दफ़ा हम minus करेंगे तो यह बनजएगा n is equal to 53 plus 5 over 6 और n is equal to 53 minus 5 by 6 तो यह आजएगा 58 by 6 करें तो 58 divided by 6 तो fraction में answer आ रहा है 29 by 3 53 में से 5 minus करो 48, 48 divided by 6 किया तो 8 तो number of terms जो है basically कभी भी negative या fraction में नहीं आती नमबर of terms जो है तो यह बेटा इसको हमने कर देना है neglect निकलेट कर दे और number of terms जो है वो आ गया 8 यहाँ पर लिख लें number of terms n is equal to 8 आ गया अब हमने last term find करनी है तो a n is equal to a1 plus n minus 1 into d a8 a1 हमारे पास है 25 plus 8 minus 1 और d की value है minus 3 ठीक है वेटा यह अभी हमने question किया है question में बतर वो ही question चल रहा है ओके यह आपके पास यह values लिखी हुए तो यह आ जाएगा 25 minus 8 minus 1 7 7 into 3 21 तो a8 जो है वो आ जाएगा 4 यानिके 8 टर्म जो है वो आ रही है 4 ओके बिटा तो इस तरह से यह question जो है वो हमारा question number 12 जो है वो complete होता है अब चलते हैं question 13 पे question 13 को देखें तो इसमें उन्होंने का है कि the 7th and 9th term of an AP are 27 and 35 respectively find its sum up to n terms यानि कि 7th और 9th term दी हुई है तो मैं लिख सकता हूँ कि a7 is equal to 27 और a9 is equal to 35 ठीक है 7th और 9th term of an AP दिया हुए 27 and 35 find its sum up to n terms अब अब अपने विटा इंक दोनों को solve करके a और d find करने पस तो a7 को मैं लिख सकता हूँ a plus 6d is equal to 27 इसको equation 1 कहते हैं और a9 को मैं लिख सकता हूँ a plus 8d is equal to 35 और इसको equation 2 कह लेते हैं अब इन दोनों को बेटा हम पहले subtract करें तो a plus 8d is equal to 35 और a plus 6d is equal to 27 इसको बेटा subtract करेंगे तो क्या हो जाएगा sign change हो जाएगा तो a से ही cancel हो गया 8d में से minus 6d किया तो 2d और 35 minus 27 करेंगे तो 8 आ जाएगा और d की value जो है वो मिल गई 4 ओके बटा अब d की value जो है वो equation 1 में put कर लेते हैं तो लिखा put value of d in equation 1 तो यहाँ जाएगा a plus 6d की जगा पे लिखा 4 is equal to 27 यह जाएगा a plus 24 is equal to 27 और 27 minus 24 तो a की value आ जाएगी 3 यानि कि first term जो है वो 3 आ गई common difference जो है वो 4 आ गया अब find क्या करना है हमने find its sum up to up to n terms यानि कि अब हम sn वाला formula लगा लेंगे n by 2 into 2a1 plus n minus 1 into d तो अब सारी values जो हैं वो इसमें put कर लेते हैं n यहाँ पर नहीं है उसने find its sum up to n terms ही बोला हुए तो n as it easy रहने देना है a1 की जगा पर 3 लिख दिया n minus 1 और d की जगा पर लिख दिया 4 तो यह वेटा बन गया n by 2 2 3s are 6 plus 4 n minus 4 और यह आ जाएगा n by 2 और 4 n plus 2 2 2 common लें तो यह बन जाएगा 2 n plus 1 2 से 2 cancel हो जाएगा तो n into 2 n plus 1 तो इस तरह से यह sum of n terms हमें मिल जाएगा तो question number 13 हमारा यहां पर complete होता है ओके आपको नजर आ रहे हैं अब चलते हैं next question पर question number 14 question number 14 बिल्कुल ठीज यह तो एक minute के लिए हम rest थोड़ा सा करते हैं तो question number 14 की statement पढ़िये का जरा देखें question number 14 find the sum of all natural numbers between hundred and one thousand which are the multiples of five hundred और one thousand के दर्मियान जितने भी five के multiples हैं उनको हमने add करना है उनका हमने sum जो है वो find करना है अब between hundred और one thousand है तो इसमें hundred और one thousand दोनों numbers जो है ना वो शामिल नहीं है तो अब हम start कहां जे करेंगे one zero five से one zero five one ten double one five and चलते जाएंगे और last number जो है वो आ जाएगा double nine five इसको बेटा हमने sum करना है find इसका तो a one जो है मैं लिख सकता हूँ one zero five common difference जो है वो one ten minus one zero five five आ जाएगा और यह जो nine nine five है double nine five यह इसकी basically last term है double nine five यह इसकी last term है अब यह last term use करते हुए पहले हम find करेंगे n ओके तो हमारे पास जो n है वो नहीं है तो हम लिखेंगे a n is equal to a one plus n minus one into d तो a n की जगा पे लिखेंगे double nine five a one की जगा पे one zero five plus n minus one और d की जगा पे लिखेंगे five यह जाएगा double nine five minus one zero five five को अंदर multiply कर लें five and minus five double nine five में से minus करते हैं one zero five तो यह जाएगा eight ninety minus five इदर आके plus हो जाएगा तो यह जाएगा five n is equal to eight ninety में five add किया तो eight ninety five five उदर जाके divide हुआ eight ninety five divide by eight ninety five divide by five किया तो यह जाएगा one seventy nine n की value जो है वो one seventy nine आ गई अब आप देखें तो इसमें हमने some करना है ना find तो कर लेती है some find formula लगाया s n is equal to n by two two a one plus n minus one into d तो n की जगा पर लिखे one seventy nine यह जाएगा one seventy nine divide by two two a one की जगा पर लिखे one zero five plus one seventy nine minus one और d की जगा पर लिखना है d हमारे पास है five ओके बैटा इसको solve कर ले one seventy nine divide by two one zero five को two से multiply करो यह जाएगा two ten plus one seventy nine minus one one seventy eight one seventy eight multiply by five करें तो यह जाएगा eight ninety अब eight ninety में eight ninety plus किया two ten multiply किया one seventy nine divide किया two के साथ तो इसका answer आ गया nine eight four five तो यह इसका answer है question number fourteen का बिलकुल ठीक answer है हमारा तो अब चलते हैं next question पे question number है 15 question number 15 find the sum of all natural numbers between zero and one zero one zero and one zero one के दर्मियान आपने divisible by two जो है वो numbers find करने divisible by two अब इसमें zero और one zero one शामिल नहीं है तो यह आ जाएंगे two और इसी तरह चलते जाएंगे two plus four plus six plus eight and so on और last में जो number आएगा यह आएगा hundred जो के two पे divide हो रहे है अब हमने इसका sum find करना है तो देखें उसी pattern पे जैसे अभी हमने last question किया है उसी तरह से हमने इसको solve करना है a one की value two है common difference four minus two two आएगा और जो last term है वो है hundred अब हमें सबसे पहले n जो है वो चाहिए number of terms चाहिए तो a n का formula लगा के पहले हम n जो है वो find कर लेते हैं a n की जगा पे लिखा hundred a one की जगा पे two और n minus one और d की जगा पे मैंने लिखा वेटा two ये two इदर आके minus हो जाएगा hundred minus two इस two को अंदर multiply किया तो two n minus two आ जाएगा ninety eight minus two इदर आके plus हो जाएगा two n तो two n is equal to hundred और n की value कितनी आ गई 50 आ गई n की value जो है वो 50 हमें मिल गई अब बिटा हमने इसका sum find करना है तो s n वाला formula लगा दे s n is equal to n by two two a one plus n minus one into d तो ये आ जाएगा fifty fifty by two two a one क्या है two है plus fifty minus one और d क्या है यहां पे two है ओके बिटा यह आजाएगा twenty five four plus forty nine fifty minus one forty nine multiply by two करें ninety eight ninety eight plus four किया one zero two multiply twenty five किया तो इसका answer जो है वो आजाएगा two double five zero यानि के zero और one zero one के दरम्यान जो two के multiple हैं उनका जो sum है वो आजाएगा two double five zero ओके बिटा अब चलते हैं हम इसके second part पे तो second part में हमने करना है के divisible by five zero और one zero one के दरम्यान जो five के multiples हैं या ऐसे numbers जो five पर divisible हैं तो उनका sum find करें तो यह five से start होंगे five plus ten plus fifteen plus twenty and so on और last number जो है वो आजाएगा hundred यहाँ पर आप देखें तो first जो number है a one जो है वो five है और common difference जो है वो ten minus five five है और last term जो an है वो hundred है उसी pattern का method का question है यह जैसे अभी हमने first part किया है तो an का formula यूज करें और n find करें पहले an is equal to a one plus n minus one into d an की जगा पे hundred लिखा a one की जगा पे five लिखा n minus one और d की जगा पे five लिखा अब five इदर आके minus हो जाएगा और इस five को अंदर multiply करें five n minus five हो गया यह बना 95 95 इदर आके minus five इदर आके plus हो गया तो यह जाएगा five n is equal to hundred n is equal to hundred by five तो n की value आगे बेटा 20 ओके n की value क्या आगे 20 आगे अच्छा जी अब हमने इसका sum बेटा find करना है तो formula लगा दे formula s n वाला थोड़ा सा color जो है वो भी लगा लेते हैं pen ताके n minus one into d n by two into two a one plus n minus one into d n की जगा पे लिखदा 20 20 by two two a one जो है हमारे पास है five plus twenty minus one और d की value है five give it आजेगा ten two five's are ten और 19 को five से multiply करते है 19 multiply five 95 okay 95 plus ten किया one zero five multiply ten करें तो one zero five zero ये सका answer है one zero five zero okay तो multiple जो five का जो sum है वो one zero five zero ये question यहां पे complete होता है चलते जाते हैं इसी तरह अब चलते हैं इसके थर्ड पार्ट पे ऐसे numbers आपने बताने हैं जो के two and five पर डिवाइड हो two और five दोनों पर डिवाइड हो ठीक है वो number आपने zero और one zero one के दर्मियान बताने तो वो numbers होंगे five से तो नहीं start हो सकते ten से start होंगे ten plus twenty plus thirty and so on और last number होगा hundred तो यहां पर बेटा हमने पहले n find करना है a1 की value ten है common difference twenty minus ten है तो वैसे भी देखने से भी लग रहा है कि n की value जो है वो ten है तो आप direct formula लगा सकते हैं ठीक है क्योंके ten twenty thirty number of term जो है वो ten ही है तो आप direct भी formula लगा सकते हैं कोई issue नहीं है n by two two a one plus n minus one into d और यह आजएगा s ten ten by two a one की जगा पर लिखा ten और यह आजएगा ten minus one और d की जगा पर लिख दिया ten यह बटा आजएगा five ten two's are twenty और nine ten's are ninety ninety plus twenty की या one ten one ten को multiply कर दें five के साथ तो इसका अंसर जो है वो आ गया five fifty बटा ओके तो इस तरह हमारा यह थर्ड part जो है वो complete होता है ओके इसमें obvious था कि number of terms ten है तो आप direct formula लिख लें यहाँ पर लिख सकते हैं कि n is equal to ten obviously ठीक है चलेंज अब चलते हैं इसके फोर्थ पार्ट पे फोर्थ पार्ट है कि neither divisible by two nor by five ऐसे numbers आपने बताने हैं जो two और five दोनों पे divide नहीं हो रहें तो यह विटा होंगे numbers one plus three plus seven plus eleven यह वो numbers हैं जो के नहीं नाइन पी आएगा one plus three plus seven plus nine जो के two और five पे divide नहीं हो रहें और यह zero और one zero one के दरम्यान numbers आपने लेने हैं अब देखें यह four four का pair बनेगा one में आप ten add करें eleven three में ten add करें thirteen फिट seventeen फिट ninety four यह number लिख लिए फिर four numbers और लिख लिए twenty one plus twenty three plus twenty seven plus twenty nine and son अब आप last वाले four numbers लिख लिए जो के बनेगा ninety one plus ninety three plus ninety seven plus ninety nine अब बिटा इनको यह जो four four numbers के पेर बना है इस तरह इसको अब आप add करेंगे ना तो इसका difference जो है वो सेम बनेगा जैसे लिखें सबसे पहले one plus three plus one plus three plus seven plus nine किया तो आगा twenty फिर add करें eleven plus thirteen plus seventeen plus nineteen करें तो आजाएगा sixty फिर इनको add करें twenty one plus twenty three plus twenty seven plus twenty nine तो यह जाएगा hundred plus six और लास्ट वाले नंबर स्क्राइड करें ninety one plus ninety three plus ninety seven plus ninety nine तो यह जाएगा three eighty अब देखें इसका बिटा दिफ्रेंस जो है वो सेम आ रहे है फॉर्टी का डिफ्रेंस आ रहे है 60 मानेस ट्वंटी फॉर्टी 100 मानेस सिक्स्टी ट्वंटी फॉर्टी तो यह अर्थमेटिक सिक्वेंस का question है three eighty जो है वो इसकी last term है यहां से हम पहले n फाइंड करेंगे a1 जो है वो 20 common difference 60 मानेस 20 फॉर्टी और a n जो है वो 380 है तो a n एंथ टर्म का फार्मला लगाएं a n is equal to a1 प्लस n मानेस 1 इन्टू टी a n की जगा पे लिखा 380 a1 की जगा पे 20 n मानेस 1 और d की जगा पे लिखती है 40 380 20 इदर आके मानेस हो जाएगा 40 को अंदर multiply करें 40 n मानेस 40 360 और मानेस 40 इदर आके प्लस हुआ 40 n तो यहां से मिल जाएगा हमें 40 n is equal to 400 0 से 0 cancel हुआ तो n की value आगई 10 40 अदर जाके divide करेंगे तो n की value 10 आगई बिटा अब formula लगा दें formula वही है sum of n terms of arithmetic sequence का तो n by 2 into 2a1 plus n minus 1 into d n की जगा पे लिखा 10 n by 2 10 by 2 a1 a1 की जगा पे लिखा 20 plus 10 minus 1 और d की value कितनी है d की value है 40 यह आजएगा 5 22s are 40 और 10 minus 1 9 9 को 40 से multiply करें 40 into 9 आजएगा 360 360 360 plus 40 कि आप 400 400 को multiply by 5 किया तो sum of 10 terms यानि की सब terms का जो sum है वो आजएगा 2000 बेटा 2000 ओके तो इस तरह से यह हमारा question जो है वो complete होगाई तो हिमत नहीं हार नहीं चलते जाने है साथ और question है जी 16 इसमें लिखा हुआ है question 16 की statement है find 3 numbers in a p such that their sum is 18 and product is 192 देखे इसमें 3 numbers जब कहें हैं तो आपने a, a minus d और a plus d numbers लेने हैं अगर वो 2 numbers कहता तो a minus d और a plus b आपने लिखना था और अगर वो 4 numbers कहता तो a minus d, a plus d और फिर a plus 3d और a minus 3d इस तरह के numbers आपने लेने थे पर even के लिए तो odd के लिए है कि middle में आप a लिखो और अगले number में d add कर दो और पिछले number में d minus कर दो तो let a minus d, a और a plus d जो है और 3 numbers और 3 numbers in ap ओके बटा, ap में हमने 3 numbers let कर लिए अब इसका जो sum है और product जो है वो करते हैं according to condition या statement इन तीनों का जो sum है बेटा वो है a minus d plus a plus a plus d is equal to 18 और उसके बाद इनका जो product है पहले हम यहां से a find कर लेते हैं 3a is equal to 18 तो a is equal to 6 अब बेटा इन तीनों numbers का जो product है वो है a minus d into a into a plus d is equal to 192 इसमें a की value put कर देते हैं 6 minus d 6 और 6 plus d is equal to 192 6 minus d और 6 plus d को multiply किया 36 minus d square और 6 उदर जाके divide हो जाएगा तो 6 threes are 18 और 6 twos are 12 तो 36 minus 32 is equal to d square d square is equal to 4 और d की value बेटा जाएगी plus minus 2 अब दोनों के लिए अपने numbers find करने हैं पहले लिखना है when a is equal to 6 and d is equal to 2 फिर आपने लिखना है when a is equal to 6 and d is equal to minus 2 तो numbers में put कर दें a minus d a plus d और a minus d a और a plus d values put करें बेटा एक जाएगा पर 6 minus 2 6 6 plus 2 या जाएगा 4 6 और 8 या जाएगा 6 minus into minus 2 और 6 या जाएगा 6 minus 2 6 plus 2 6 और 4 या जाएगा 8 6 और 4 ठीक है तो यह numbers हैं अब यहाँ पर आप लिख सकते हैं रिक्वाइड नंबर्स नंबर्स इन एपी जो है या जाएगा 4 6 8 और 8 6 और 4 ठीक है यह इसके answer है यह required numbers हैं जो कि हमने find करने थे ओके अब चलते हैं जी next question पे तो बिल्कुल बहुत नहीं होना आप लोगों ने तो मैं कोशिश कर रहा हूं कि एक ही वीडियो में एक ही निशिस्क में जो है यह सारा जो exercise है वह हमारी complete हो जाए अब चलते हैं next question question 17 की statement पढ़िएगा question 17 की statement है a person is employed in a company at 3000 rupees per month and is promised an annual increment of 200 rupees find the total amount which he received in 25 years and the monthly salary of the last year यह बहुत important question है कि एक a person is employed in a company at 3000 पर month पर month उसकी salary जो है वो 3000 है तो यहां पर लिखें salary salary पर month वो है जी 3000 ओके अब first year में उसको जो salary मिलेगी पूरे कि जो salary मिलेगी वो कितने मिलेगी हम लिखते हैं salary और फस्ट इयर तो मैं एक year में 12 month होते हैं तो 12 multiply with 3000 करें तो 36,000 उसको first year की salary मिलेगी उसके बाद कहते हैं कि इस प्रॉमिस्ट है न एन्वल इंक्रीमेंट जो है न वो 200 है एन्वल इंक्रीमेंट जो है वो 200 है अब उसकी salary next year जो है वो first month की बन जाए कि 3400 ऐसे ही है यहां पर लिखें आप salary और second year पर month पर month तो बन जाए कि 3400 ठीक है अब हम salary fund करते हैं of second year salary या total salary भी लिख सकते हैं यहां पर total salary total salary of second year तो अब वेटा यह बनेगा 12 multiply by 3400 12 को 3400 से multiply करते हैं तो यह बनेगा 40,800 ठीक है यहनिके आपके पास जो ठेरें यह गलती हो रही है कि जब अब second year में उसकी salary तो 3200 बन नी थी ना क्योंकि 200 जो है वो increment लग गया तो 3200 को आप 12 से multiply करें 3200 multiply by 12 किया तो यह बन जाएगा 38400 यह आरी है second year की total salary इसी तरह हम total salary find कर लेते हैं total salary of third year third year में उसको पर मंत जो salary बनेगी उसकी बनेगी third year की 3400 तो 12 multiply by 3400 करें तो यह बनेगा 3400 multiply by 12 बेटा तो यह salary बन रही है 40800 तो इस तरह से उसको जो एक सीरीज बन गई तो first year की जो salary उसको मिली total वो thirty thirty two hundred नहीं thirty six hundred sorry thirty six thousand मिली second year में जो total salary उसको मिली वो thirty eight thousand four hundred मिली third year में जो total salary मिली वो forty forty thousand forty thousand eight hundred मिली इसी तरह से यह चलते जा रहे हैं तो total जो है वो twenty five years है twenty five years okay और N की value जो है वो twenty five years है तो उसने कहा है कि twenty five years में उसको कितने total पैसे मिलेंगे अब यहां पर देखें A1 की value thirty six thousand common difference जो है वो है thirty eight thousand four hundred minus thirty six thousand करें तो इसमें से minus करो thirty eight thousand four hundred minus thirty six thousand तो यह आजाएगा twenty four hundred का increment लाग रहा था common difference जो है वो twenty four hundred और N की value जो है वो twenty five एबट तो कि twenty five years की बात का है समय रहे बात आप अब चलते हैं next question next page पे तो इसको मैं complete करता हूं देखें फार्मूला लगाया s n is equal to n by two two a one plus n minus one into d तो s twenty five is equal to twenty five by two two a one अभी हमने find किया है thirty six thousand plus twenty five minus one और d की value आई है d की value twenty four hundred ठीके पेटा साथ साथ रहेगा s twenty five is equal to twenty five by two calculation है बासाओ thirty six thousand multiply by two किया तो seventy two thousand twenty five minus one twenty four twenty four को multiply किया twenty four hundred के साथ तो five seven six double zero इन दोनों को add करो seventy two thousand okay multiply by twenty five किया divide by two कर दिया तो twenty five year में उसको जो total पैसे मिलेंगे वो 16,20,000 पे मिलेंगे 16,20,000 पे twenty five year में उसको मिलेंगे अब उसने लास्ट में पूचा था कि twenty five year में उसको कितने यह तो हमने find कर लिया तो twenty five year है यह तो पचीस सालों में उसको total पैसे मिल रहे हैं अब हमने find करना है कि उसकी twenty five year में कितनी salary होगी monthly salary of the sorry monthly salary of the last year यह हमने find करना है और पहले हम यह find करते हैं sorry पहले हम यह लिखते हैं कि salary total salary of twenty five year ठीक है twenty five year यानि कि twenty five year में एक साल में उसको total salary कितनी मिलेगी तो वह हम a twenty five find करेंगे तो यह होगा a twenty five is equal to a one plus twenty five twenty four d a one की value है thirty six thousand और twenty four d की value है twenty four hundred इसको solve कर लेते हैं तो यह बनेगा हमारे पास twenty four hundred multiply by twenty four प्लस किया thirty six thousand तो यह आजएगा ninety three thousand six hundred यह बेटा उसको twenty five year में twenty five year में जो है वो total पैसे ही उसको मिलेंगे अब हमने total salary of the last year जो है यह लेखें यहां पे लिखता हूं मैं यह हमने फाइंड कर ली divided by twelve तो यह उसकी last year में monthly salary जो है वो seventy eight hundred होगी बेटा तो यहां तक यह हमारा question जो है वो complete होता है अब चलते हैं question number eighteen पे question eighteen में है कि a man repays a loan of thirty two thousand five hundred by paying two hundred rupees in the first month and then increases the payment by one fifty rupees every month how long will it take to clear his loan यानि कि आपने न number of terms n find करना है और total उसने जो thirty two thousand five hundred पैसे दिये हैं यह basically total amount है जो के sn की value है total amount उसने इतनी वापिस करनी है जब उसको first amount two hundred first जो उसने month में pay की payment two hundred फिर उसके बद वान fifty एड़ करते जाएं three fifty three fifty में add किया five hundred और इस तरह से ये one fifty one fifty हर month में वो add करते जा रहा है अब हमने बताना है कि कितने number of terms हैं कितने month के बाद वो यह जो है ना वापिस कर देगा यहां पर देखें तो a one जो है वो two hundred है common difference जो है वो three fifty मानस two hundred तो आ जाएगा one fifty तो फार्मूला लगाते है s n is equal to n by two two a one plus n minus one into d s n की जगा पे लिखा thirty two thousand five hundred n by two two a one की जगा पे लिखा two hundred n minus one और d की जगा पे लिख दिया one fifty two उदर जाके multiply करें thirty two thousand five hundred multiply by two किया तो यह आ जाएगा sixty five thousand is equal to n two hundred को two से multiply किया four hundred और one fifty को one fifty n आ गया और minus one fifty आ गया ओके तो यह बनेगा हमारे पास sixty five thousand n into one fifty n और four hundred में से one fifty माइनस करें तो two fifty ओके यह बन जाएगा sixty five thousand is equal to one fifty n स्केर plus two fifty n यह आ जाएगा one fifty n स्केर plus two fifty n minus sixty five thousand is equal to zero अब देखे बेटा सारे जो है ना मेरा ख्याल है कि fifty पे fifty पे यह कट हो रहे हैं तो मैं इसको कर लेता हूँ fifty पे कट हो रहे हैं या आप देख लें fifty पे हो रहे हैं कट तो यह बन जाएगा one fifty divide by fifty करें तो यह आ जाएगा three n स्केर और two fifty को fifty पे डिवाइड करें तो आ जाएगा five n और sixty five thousand को fifty पे डिवाइड करें तो यह आ जाएगा thirteen hundred अब इसके चाहे आप फैक्टर बना लें चाहे जो है वो quadratic formula लगा लें तो फैक्टर बना लेते हैं तो यह बन जाएगा three n स्केर plus sixty five n minus sixty n minus thirteen hundred is equal to zero इन दोनों में से n कॉमल ले लिया three n plus sixty five और इन दोनों में से जो है वो आप कॉमल ले लें fifteen आ जाएगा twenty आ जाएगा तो twenty कॉमल ले लिया three n plus thirteen hundred को डिवाइड किया twenty के साथ तो यह आ जाएगा sixty five is equal to zero three n plus sixty five और n minus twenty is equal to zero तो अब यहां से अब हम लिखेंगे इसको अब हम लिखेंगे three n plus sixty five इसको हम लैदा से solve कर लेते हैं इसको लिखेंगा three n plus sixty five is equal to zero और n minus twenty is equal to zero तो यहां से n की value आ रही है minus sixty five over three और यहां पे n की value आ रही है twenty तो अब आपको पते हैं के number of terms ना तो negative होते हैं ना फ्रेक्शन में होते हैं तो required number of terms जो हैं वो 20 है है twenty month तो हम कह सकते हैं के hence hence his loan will be will be cleared in twenty months यानि के twenty months में उसका जो कर्जा है उसका जो कर्ज है वो उतर जाएगा वापिस हो जाएगा रिपे हो जाएगा ठीक है जी तो इस तरह से यह question 18 जो है वो हमारा complete होता है अब इसके बाद question देखे 19 तो a man saves 3200 rupees during one year 3600 during the next year and son making his animal savings in AP find the number of years he will take to save two lakh two lakh उसको save करने के लिए कितने जो है वो number of years चाहिए अब देखें first year में वो 3200 save का रहा है second year में वो 3600 save का रहा है इसी तरह चलते जाएं तो last में जो उसने save किये हैं यानि कि last total उसने जो save किये हैं वो two lakh है वो कहते हैं कि two lakh वो कितने years में save का रहा है देखें a1 जो है वो 3200 common difference 3600 minus 3200 तो d की value आ गई 400 और यहां पर जो sn की value है वो है two lakh ठीक है वेटा अब हमारे पास n हमने find करना है कि कितने years के बाद वो जो है ना two lakh वापिस करेगा ओके तो कितना two lakhs वो कितने years में save करेगा यह question है saving कितनी two lakh वो कितने months में save करेगा तो formula लगा दे sn is equal to n by 2 2a1 plus n minus 1 into d इसकी जगा पर two lakh लिख दे n by 2 a1 की जगा पर 3200 लिखा plus n minus 1 और d की जगा पर लिखा 400 इसको वेटा आप solve करें तो n की जो value है इस पर जो है ना simplify करें तो या जाएगा four lakh और n या जाएगा 0046 और plus 400 n और minus 400 या जाएगा four lakh n into 6400 में से 400 गया तो कितना जाएगा 6000 plus 400 n calculation है और calculation जो है वो करते जाते हैं 6000 n plus 400 n स्केर इसको उठा के इधर ले आएगा तो या जाएगा four hundred n square plus six thousand n और minus four lakh is equal to zero cutting कर ले मेरा खाल है four hundred पर ही सब काट रही है तो डिवाइड बै फॉर हंड़ करें 6000 को four hundred से डिवाइड करें तो कितना आ जाएगा 15 n और फिर four lakh को four hundred से डिवाइड करो तो यह बन जाएगा one thousand ठीक है बटा is equal to zero इस पर जो है वो quadratic formula लगा दे या factor बना ले तो a की value one है पी की value fifteen है और c की value जो है वो one thousand है बिल्कुल आपने बोर नहीं होना साथ चाएश है पी है और अब इस दो तीर question हमारे रह गए है कोशिश करूँगा कि मैं इस वीडियो में complete कर लूँ नहीं तो कोई बात नहीं अगर कोई question रह गया तो फिर हम दूसरी बना दूँगा lecture तो इस पर वेटा हमने quadratic formula लगाया तो n is equal to minus fifteen plus minus fifteen का square minus four into one into minus one thousand over two into one ठीक है इसको solve करते हैं इसको solve करते हैं हम तो यह बन जाएगा minus fifteen plus minus fifteen का square आता है 225 और प्लस आजएगा 4000 divided by two यह आजएगा minus fifteen plus minus 4000 में add किया 225 इसका square root लिया तो यह आजएगा 65 divided by two minus fifteen plus sixty five divided by two किया और एक दफाँ plus करेंगे और एक दफाँ minus करेंगे तो यह आजएगा 65 में से fifteen get fifty divided by two किया 25 और यह negative है 65 में plus किया 15 तो 80 divided by two किया तो minus forty तो number of term जो है वो negative नहीं हो सकते ओके तो इसको neglect कर दें neglect कर दिया और यहां पर 25 जो है वो answer है यहां कि 25 years में वो save करेगा he will save he will save two lakh rupees in 25 years ठीक है बिटा तो यहां तक यह हमारा question जो है वो complete होता है question number 90 अब चलते है question number 20 पे तो question 20 जो है वो इस वीडियो का last question है बाकी दो question रह गए है दो या ती तो वो इंशलम मैं separate बना दूँगा the total cost of 100 articles is 10400 find the cost of the cheapest and the dearest article if the prices of consecutive articles differ by 2 rupees तो total cost of 100 articles जो है वो आजाएगी हमारे पास 10400 इसका मतलब है के n जो है वो 100 है और sn जो है वो 10400 है find the cost of the cheapest article तो हम लेट कर लेते हैं कि cost of cost of cheapest article जो है ना वो एवन है और cost of dearest जो आर्टीकल है वो है an यह हमने find करना है sn दिया हुआ है और हमने a और an find करना है लास्ट में उसने कहा है कि if the prices of consecutive article differ by two तो यह जो common difference basically two rupees का है अब देखें आप तो n भी है हमारे पास a1 नहीं है और d भी है तो a n से a n से अब हम पहले चले sn से बलके n by 2 और 2 a1 plus n minus 1 into d sn की जगा पर लिखे 10400 n जो है वो है 100 divided by 2 a1 plus 100 minus 1 और d की जगा पर लिखे 2 यह जाएगा 10400 is equal to 50 2 a1 और 99 multiply by 2 करे 100 minus 1 99 multiply by 2 किया तो 198 और 50 को इदर लाके divide कर ले 10400 divided by 50 2 a1 plus 198 10400 divided किया 50 के साथ तो जादेगा 208 198 को इदर लाके minus करें 2 a1 तो यह बन जाएगा 208 to a1 208 minus करें वेटा 198 तो 10 और a1 की value आ जाएगी 5 a1 की value 5 यह cheapest जो article है उसकी cost इतनी होगी और इसके बाद हमने an find करना है an is equal to a1 plus plus n minus 1 into d a1 5 है और n जो है वो 100 minus 1 है और d की value 2 है इसको solve कर लें 99 multiple है 2 plus 5 तो यह जाएगा 203 ओके तो यहां से अब हम लिख लेंगे के आपके पास जो यहां पर अभी हम लिखेंगे के cost of the cheapest article so cost of the cheapest article a1 is equal to 5 रुपीज और cost of cost of cost of the dearest article यहां जो महेंगा यह लास्ट कहले आर्टिकल वो an है 203 रुपीज तो इस तरह से यह question 20 तक हमने exercise कर लिए इसके विटा two questions रहे गे हैं 21 and 22 question रहे हैं तो इंशाला मैं अलहदा accepted उस पर विडियो बना दूँगा तो इसको अच्छे से पढ़िएगा और इसमें कोई problem हो आप लादमी पूछे मेरे से और कोशिश किया है कि आपको अच्छे से मैं समझा सकूँ कोई कमी बेशीर है की हो तो माफ करिएगा तो नेक्स वीडियो तक के लिए राइनूर को अजाज़त दें अपना बहुत ख्याल रखें अल्ला आफिस